नमस्कार बच्चों, जीवन मूल्य कक्षा में आपका स्वागत है। बच्चों, आज हम कक्षा तीन का पाठ नंबर एक पढ़ेंगे, जिसका नाम है लालची मत बनो। क्या नाम है? लालची मत बनो। बच्चों, इस पाठ में हम एक लालची कुत्ते के बारे में पढ़ेंगे, जिसने लालच के कारण अपना खाना भी खो दिया। तो आइए आरंभ करते हैं। एक कुत्ता बहुत भूखा था और कुछ खाने के लिए भोजन खोज रहा था। काफी लंबे समय तक खोजने के पश्चात उसे एक हड्डी का टुकड़ा मिल गया और उसने सोचा कि उसे एक एकांत स्थान पर जाना चाहिए। एकांत का मतलब जहां कोई ना हो, जहां वह इसे आराम से खा सके। वह एक सुनसान स्थान की ओर भागा जहां उसे रास्ते में पुल पार करना पड़ा। जैसे ही वह उस पुल के ऊपर चढ़ा, उसने अचानक नीचे देखा। पुल के नीचे एक नदी बह रही थी और उसे उसमें एक दूसरा कुत्ता दिखाई दिया जो अपने मुंह में उसी प्रकार की हड्डी का टुकड़ा लिए हुए था। वास्तव में वह स्वयं उसी की छाया थी जिसे वह पानी में देख रहा था। कुत्ते ने छाया को देखकर सोचा, कितना अच्छा होता यदि हड्डी का वह टुकड़ा भी मेरे पास आ जाए। यह सोचकर वह दूसरे कुत्ते पर हड्डी छीनने के लिए कूदा, लेकिन उसके मुंह से हड्डी का टुकड़ा निकलकर नदी में गिर गया और पानी में बह गया। अब कुत्ता अपनी मूर्खता पर पछताता रहता और भौंकता रहता। इसलिए आपने कुत्ते को हमेशा भौंकते हुए देखा होगा, वह अपने लालच पर रो रहा होता है। तो देखा बच्चों, किस तरह से उस लालची कुत्ते ने थोड़ी सी लालच के कारण अपना भोजन भी खो दिया। तो हमें बच्चों कभी भी किसी भी चीज के लिए लालच नहीं करना चाहिए।